तो गाइस एंड गर्ल्स, स्वागत है आप सभी का roblox के एक और नए मजेदार एपिसोड में। और आज हम खेल रहे हैं egg empire, जहां पर आज हम सिर्फ अंडे बेचकर अपना खुद का एक काफी ज्यादा आलीशान, काफी ज्यादा बड़ा, काफी ज्यादा खूबसूरत एक एम्पायर बनाने वाले हैं। बट एपिसोड की शुरुआत करने से पहले क्या तुमने अभी तक लाइक का बटन दबाया? नहीं दबाया तो भाई फटाफट से लाइक का बटन दबा दो, और Subscribe नहीं किया तो Subscribe भी कर दो, क्योंकि इस चैनल पर मैं ऐसे ही बढ़िया बढ़िया और ऐसे ही अंगार अंगार एपिसोड्स लेकर आता रहता हूँ। ऑलराइट, तो हम अपने फार्म आ चुके हैं और यहाँ पर लिखा हुआ है click your screen to spawn chickens. ठीक है, अगर मैं स्पॉन का बटन दबाऊंगा तो क्या मुर्गी आ जाएगी? अच्छा, मुर्गी आ भी गई और मुर्गी जा रही है सीधा घर के अंदर। ठीक है, पता नहीं कहाँ से मुर्गी निकली, इस घर से मुर्गी निकल कर सीधा यहाँ पर चले गई। एक बार और दबा दूँ और निकलेगी। अरे भाई रुक जाओ, मुर्गियों की लाइन लगा देता हूँ मैं फटाफट से। कितने सारे मुर्गियाँ आ रही है, एक सेकेंड, कितनी सारी मुर्गियां आ गई यहाँ पर भाई। 40 के करीब करीब अंडे तो मेरे पास में ऐसे ही आ गए। रुक जाओ, मैं यहाँ पर ना अंडे डिपॉजिट कर देता हूँ ताकि वो मार्केट में जाकर बिक जाए। देखो कार आ चुकी है, ये कार जो है सारे अंडे उठाएगी, मार्केट में लेकर जाएगी और जाकर बेच देगी, जिसके बदले में अपने को मिलने वाले काफ़ी ज़्यादा पैसे। ठीक है, बट अपन इससे अपनी कार भी अपग्रेड कर सकते हैं, अपना फार्म भी अपग्रेड कर सकते हैं, मतलब बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। बट पहले यहाँ पर ना एक सेकेंड, यहाँ पर क्या अंडों की बारिश हो गई है? कितने ज़्यादा स्पीड से अंडे आ रहे भाई, इतनी तो मेरे को उम्मीद थी नहीं जितनी ज़्यादा स्पीड से यहाँ पर अंडे आ रहे। बट क्या एक टाइम में मैं साठ अंडे लेकर आ सकता हूँ सिर्फ और सिर्फ? एक काम करता हूँ मैं, क्या सीलो को अपग्रेड कर सकता हूँ? नहीं, सीलो को अपग्रेड करने के लिए एक लाख रुपए चले लगेंगे। और यहाँ पर मैं अपने घर को अगर अपग्रेड करने के लिए जाऊँगा तो क्या है, ज़ीरो पॉइंट फोर डॉलर में अपने को कुछ तो मिलेगा। ठीक है, ये एक अपग्रेड कर लेता हूँ। सुपर फूड, चिकन मैडनेस और रनिंग चिकन। ठीक है, ये सारी चीज़ें मैं अनलॉक कर लेता हूँ। एक काम करते हैं ना, चिकन रनिंग और बढ़ा लेते हैं। ये जो जो बढ़ता जा रहा है बढ़ाते जाओ भाई। पूरे पैसे मैंने अभी इन्वेस्ट कर दिए, इसके बदले में अपने को कुछ ना कुछ मिलेगा। अरे इधर भाई एक हज़ार अंडे आ गए क्या मेरे पास में? हैं इतने ज़्यादा अंडे, बट मैं उठा तो रहूँ उतने डिपॉजिट। अरे कर पा रहे भाई, उतने ज़्यादा हम डिपॉजिट कर पा रहे हैं यहाँ पर। अगर व्हीकल करूँगा मैं, व्हीकल को अपग्रेड अगर करूँगा तो पाँच सौ डॉलर लगेगा। चलो ठीक है, व्हीकल मैंने अपग्रेड कर लिया। बहुत सारी चीज़ें चल रही है अभी यहाँ पर। ये अपना है worker, I guess you can also hire worker to move eggs automatically. अरे वाह, मैं वर्कर को हायर करता हूँ ना, रुक जाओ मैं और मुर्गियाँ स्पॉन। अरे मैं यहाँ पर कितने सारे स्पॉन कर सकता हूँ एक टाइम में, हैं? इधर देख रहे हो, बस मुर्गियाँ आते जा रही है, आते जा रही है, आते जा रही है और सीधा घर के अंदर घुस रही है। तो डेढ़ हज़ार रुपये आ गए मेरे पास में। वर्कर अब तू आ जा, तू मेरी हेल्प कर। ठीक है, इधर मैं पूरे के पूरे एक हज़ार अंडे छोड़ देता हूँ, ये लो। उसके बदले में अपने पास में सत्रह सौ रुपये आ गए। सत्रह सौ नहीं, ग्यारह सौ के करीब आ गए हैं।
ग्यारह सौ सत्तर डॉलर आ गए। मैं यहाँ पर ना वर्कर एक हायर कर लेता हूँ। ये कितना काम करेगा, ये नूब है वर्कर, तो मैं काम करता हूँ ज़ॉम्बी हायर कर लेता हूँ, ठीक है। सीधा हज़ार डॉलर का अपग्रेड ही कर लिया मैंने तगड़ा वाला। अब ये क्या काम करेगा एक बार चेक करते हैं। यहाँ पर आएगा, यहाँ से अंडे उठाएगा और अंडे लेकर जाकर मार्केट में बेचेगा। बट मेरे को अपने घर को भी अपग्रेड करना है जिसके अंदर मैं ज़्यादा स्टॉक रख सकूँ। रुक जाओ, बट पहले ज़ॉम्बी को बेच के आने दो। बेच के आ गया, देखो दो हज़ार रुपये मेरे पास में ऐसे ही आ गए। तो मैं काम करता हूँ यहाँ से शेक अपग्रेड कर लेता हूँ एक हज़ार डॉलर का, ठीक है, जिसके अंदर बहुत सारे मुर्गियों की कैपेसिटी और हो जाएगी। तो मैं काम करता हूँ, खड़े खड़े कितने कुछ मुर्गियाँ आती जा रही है क्या? आ जाओ आ जाओ, जितनी मुर्गियाँ नहीं मेरे को कोई दिक्कत नहीं है भाई, तुम कितनी भी मुर्गियाँ बुलाओ, ठीक है। मैं ना म्यूजिक बंद कर देता हूँ भाई, ये मेरे को कहीं ना कहीं बैकग्राउंड म्यूजिक की वजह से दिक्कत ना आ जाए कहीं। इतनी मुर्गियाँ यार, मेरे को मुर्गियाँ का अनलिमिटेड मिलते रहेगी, ये तो बहुत अच्छी बात है। फिर क्वेस्ट के अंदर क्या टास्क है अभी अपना? अरे डेढ़ लाख रुपए मिल गए मेरे को क्वेस्ट के अंदर, अभी तो मैंने कुछ किया नहीं है, बगैर कुछ किए इतना सारा पैसा मिल गया। मैं काम करता हूँ यहाँ पर अंडे नहीं कलेक्ट कर रहा हूँ। इधर साइड में क्या चीज़ है एक बार जाकर चेक करते हैं, इधर कुछ अगर बढ़िया मिल जाए। Need galaxy egg, what is this galaxy egg? और आप कौन हो भाई साहब यहाँ पर खड़े हुए हैं? जब इतना सारा पैसा आ गया ना, मैं काम करता हूँ सीलो को अपग्रेड कर लेता हूँ एक लाख डॉलर देकर, ठीक है। और इसके अंदर क्या ये दस टिकट्स, इससे क्या होगा पता नहीं, ये कुछ तो है। मैं और मुर्गियाँ मंगा लेता हूँ ना, ये लो मुर्गियाँ आती जाओ बस, जितनी तुम आ सकती हो आ जाओ। टू एक्स का बोनस मिल रहा है शायद से, फर्स्ट टाइम हम खेल रहे तो। भाई कितनी सारी मुर्गियाँ आ रही है, और यहाँ पर मेरे को फैदर भी मिलते जा रहे हैं। आते जाओ आते जाओ आते जाओ। मैं भी अपने ज़ॉम्बी की हेल्प करता हूँ और एक और वर्कर ना मैं हायर कर लेता हूँ, दो दो वर्कर रहेंगे वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये लो यहाँ पर रख दिया व्हीकल को मैं अपग्रेड करूँ या हायर न्यू व्हीकल, तो ये है पचास हज़ार डॉलर वाली। ये लो सीधा पचास हज़ार डॉलर वाला ही ट्रक सीधा मैक्स लेवल का अपग्रेड कर रहे हैं भाई। बट यहाँ पर नहीं रुकना, मेरे को अभी जाकर एक और वर्कर हायर करना है, क्योंकि अपने पास में ना थोड़ा सा अब काम बढ़ चुका है, तो एक अच्छा वाला वर्कर ज़ॉम्बी हायर कर लो या पीजेंट। पीजेंट के लिए एक लाख रुपए लगेंगे, तो अभी ज़ॉम्बी हायर कर लेते हैं। और इस ज़ॉम्बी को मैं अपग्रेड भी कर सकता हूँ क्या? नहीं, अपग्रेड नहीं कर सकते। सत्रह हज़ार रुपये है मेरे पास में, दो दो मेरे पास में वर्कर आ चुके हैं। ये लो ज़ॉम्बी, तुम लोग से पहले पहले तो मैं यहाँ पैसे डिपॉजिट कर दे रहा हूँ। क्या गुंडा बनेगा रे। इसके अलावा और क्या क्या चीज़ मैं अपग्रेड कर सकता हूँ। इधर अंडे मिल रहे हैं अपने को, बट ये अंडे गोल्ड वाले से मिल रहे हैं। जो गोल्ड वाले अंडे हैं ना अपने पास में, उससे अपने को मिलेगा, जिससे तो मैं एक भी अंडा भी हैच नहीं कर सकता। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। हाँ इधर के अंडे ले सकता हूँ ना, पचास में तो मेरे को एक या फिर ये दो अंडे इस टाइप के आ जाएंगे। मैं इसको अनलॉक करता हूँ भाई। बट क्या मेरे को पहले ये सस्ते वाले अंडे खोलने पड़ेंगे हैं? नहीं नहीं नहीं, डायरेक्ट मैं इसको ओपन कर सकता हूँ। पच्चीस गोल्डन अंडे वाला क्या मिला अपने को? बेसिक वाला टोपी हैट मिला है, चलो ठीक है। एक और अनलॉक कर लेते ना, एक और मिल गया, बहुत अच्छी बात है। इसके अंदर मेरे को मिलेगा पिज्ज़ा चिकन मिला है, जो कि बेसिक वाला है। पिज्ज़ा चिकन क्या होता है? चिकन सुना हूँ मैंने, पिज्ज़ा चिकन क्या है ये? यहाँ पर क्या टिप है? Play again for silo rewards. चलो ठीक है, बत्तीस हजार डॉलर। यार मेरे पास में 48 अंडे अभी भी बचे हुए हैं क्या? मेरे को ये शायद से ना मैंने ये लेवल वन वाले अंडे अनलॉक कर लिया, मेरे को ये लेवल टू वाले चाहिए। लेवल टू वाले मैं अनलॉक नहीं कर पा रहा हूँ, पता नहीं क्यों। चलो ठीक है कोई ना, एक बार ये पोर्टल में जाकर चेक करते हैं। पोर्टल के अंदर अच्छा मैं दोस्तों के फार्म जा सकता हूँ। यहाँ पर टू एक्स कैश का कुछ तो बता रहा है, एक बार चेक करते हैं। सिर्फ पांच robux के अंदर टू एक्स कैश मिल जाएगा। robux तो मेरे पास में पड़े हैं। चलो ठीक है, पांच robux मैंने कर दिया इसके ऊपर खर्चा। अब जो हमारा रेवेन्यू है वो टू एक्स होके आएगा। इधर मेरे को एक हज़ार रुपये और मिल गए, अपने पास में फिफ्टी फोर थाउजेंड डॉलर हो गए। तो एक काम करता हूँ, रुक जाओ, ये बेसिक रिक्वायरमेंट जो है इसको पूरी फुलफिल करते हैं, सुपर फूड को कर लेते हैं। एकदम कितना सारा पैसा है भाई हमारे पास में। <laughs> पाँच पाँच हज़ार डॉलर तक आ गए। और नीचे क्या है, हाउस एक्सटेंशन। चलो ठीक है, मैं एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ। ये जो रनिंग चिकन्स है ना, इनको थोड़ा सा मैं बढ़ा लेता हूँ। हाउस एक्सटेंशन की कैपेसिटी थोड़ी सी और कर लेते हैं, इससे ज़्यादा I guess नहीं होगा ये। और ये क्या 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 चीज़ें दिख रही है, मैं सब बढ़ा रहा हूँ भाई, सब बढ़ाते जा रहा हूँ मैं। जितना भी हमारे पास में आएगा, जो जो चीज़ें, इससे ज़्यादा तो ये अपग्रेड होगा नहीं। बाकी हाँ, ये ऊपर का मैक्स लेवल हो चुका, पैसे खत्म हो गए बताओ। अरे मैं ये गोल्डन वाले अंडे से ऑटो क्लिकर भी ले सकता हूँ, ये लो ऑटो क्लिकर ले लिया मैंने। अब हर सेकंड ऑटोमेटिक चिकन आता जाएगा। ये तो काफी ज्यादा सही चीज़ है। एक काम करो, रुक जाओ, यहाँ पर मैं और चिकन कितने निकल रहे हैं, आ जाओ आ जाओ, जितने चिकन आ सकते हैं आ जाओ। मेरे घर के अंदर बहुत ज़्यादा कैपेसिटी है, तुम जितने आ सकते हो आ जाओ। मेरे पास में अभी 200 फैदर, मतलब ये हमारे पास में इतने टोटल 250 मतलब 250 चिकन है अभी हमारे पास में। ठीक है चलो कैश मल्टीप्लाई करेंगे ना, और ए लो फुल भर देता हूँ। ऊपर मेरे पैसे देखना बस, three lakh eighty nine thousand dollar हो गए। ज्यादा मेरे को मेहनत करने की जरूरत ही नहीं पड़ी भाई। थोड़े से के अंदर कितना सारा भाई, कितना सारा, 300-400 के करीब करीब तो आ गए हमारे पास में। ये स्किन्स है क्या, इक्विप कर लेता हूँ ना मैं, ये दोनों को दोनों इक्विप कर लेता हूँ। अब अगर करूँगा मैं तो अब क्या थोड़ा सा और स्पीड से, अरे नहीं अब की मुर्गियाँ चेंज हो गई भाई, मुर्गियाँ चेंज होके आ रही है यहाँ पर। बेसिक वाली पहले आ रही थी, अब बेसिक वाली नहीं आ रही है, पूरी की पूरी चेंज हो गई है। गिफ्ट के अंदर मेरे पास में कुछ पड़ा है, ये लो वन के कैश, पाँच डायमंड, सब क्लेम कर लो भाई, सब क्लेम कर लो, कुछ भी नहीं छोड़ो। और जितनी मुर्गी आ रही है ना मैं मंगा रहा हूँ भाई, जितनी मुर्गी आ रही है मेरे पास में वन मिलियन डॉलर हो गए। देखते ही देखते वन मिलियन डॉलर भी पहुंच गए हम। इतनी ज़्यादा कर रहा हूँ मैं, जितना क्लिक हो सकता है ना, जितनी मुर्गियों की कैपेसिटी हो सकती है मैं भर रहा हूँ भाई, जितनी ज़्यादा हो सकती है एक ही बार में। फिर ना सब चीज़ अपग्रेड कर लेंगे इनकी ऐसी की तैसी। आ जाओ आ जाओ, तुम कितने आ सकते हो, मेरे पास में बहुत कैपेसिटी है। 500 तो चिकन हो गए, इसको क्या 800 के करीब कर दे क्या है? 800 चिकन भी सही रहेगा ना, या फिर हज़ार ही कर दे सीधा सीधा। 900 चिकन के करीब तो हम पहुंच गए, इसको मैं पूरा 1000 कर लूंगा। मेरे पास में साढ़े तीन मिलियन डॉलर हो गए भाई। <laughs> देखते देखते साढ़े तीन सौ, सॉरी साढ़े तीन मिलियन डॉलर पे आ गए। चिकन आते जा रहे, आते जा रहे, आते जा रहे। मेरे को खुद को नहीं पता मेरे घर की कैपेसिटी एक्चुअल में है कितनी। मैं सर्वर के अंदर चल रहा हूँ अभी फोर्थ पोजीशन पर। और मुर्गियाँ नहीं आ सकती, आ जाओ आ जाओ, जितनी मुर्गियाँ आ सकती आ जाओ भाई। एक हज़ार चाहिए मेरे को टोटल मुर्गियाँ, शायद से एक हज़ार के करीब हम आ चुके हैं, या फिर nine ninety three, nine ninety seven, nine ninety eight, ये एक और ये दो, ठीक है, बस ये दो चाहिए। एक हज़ार चिकन्स मेरे पास में हो जाएंगे। भाई साहब मैं कर रहा हूँ सबसे पहले अपने सीलो को अपग्रेड नहीं कर सकता, अगला सीलो दो घंटे बाद होगा अनलॉक। चलो ठीक है, मैं सीलो को अपग्रेड नहीं कर सकता हूँ तो मैं कम से कम अच्छे ढंग के वर्कर ले सकता हूँ ना, सबसे एकदम तगड़े वाले। ये आ जा भाई, ये ले, एक एक लाख डॉलर वाले वर्कर लगा दिया मैंने सीधा काम पे इनकी ऐसी की तैसी। खूब जोर से काम करेंगे, सारे मिलके काम करेंगे और मेरे को भरपूर पैसा देते जाएंगे। और यहाँ पर जो घर है, एक काम करता हूँ यहाँ पर एक और नया घर लगा देता हूँ ना। अरे नहीं, इधर military base, power plant, R F C castle है क्या क्या ये? अभी तो मेरे पास में शैक था खाली, फिर ये सुपर शैक हुआ। मैं एक लॉन्ग हाउस लगा रहा हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पर एक बान लगा रहा हूँ, ठीक है। और क्या चीज़ मैं परचेस कर सकता हूँ, एक ही बान ना, अब हंड्रेड मिलियन पर मेरे पास में मिलिट्री बेस आएगा। इधर कितनी सारी चीजें आ गई है, ये तो मैंने देखा ही नहीं था। सुपर शैक को अगर मैं और अपग्रेड करूंगा, लॉन्ग हाउस तो चलो आ गए ना, ये लो लॉन्ग हाउस और लगा दिया, या फिर यहाँ लॉन्ग हाउस लगाने की जरूरत ही नहीं है, या सीधा बान ही लगा दूँ क्या इधर सब जगह, है ना, सब जगह बान लगा देते इनकी ऐसी की तैसी, फुल बान ही बान कर देंगे। चार चार बान हो गए भाई हमारे पास में। ये लो, अब तो मुर्गियों की कैपेसिटी तुम देखोगे तो एकदम भरपूर अनलिमिटेड हमारे पास में आते जाएगी। बट मैं एक काम कर रहा हूँ अभी जा करना, मैं कर रहा हूँ अपने आप को बहुत ज़्यादा अपग्रेड, ठीक है। सबसे पहले तो मैं चीप मटेरियल ले लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद में मेगा मल्टीप्लायर ले लेते हैं, बाकी और दूसरा नहीं ले सकते क्योंकि पैसा हो चुका है ख़त्म। ये लो, ये पूरा मैक्स लेवल का कर रहा हूँ, जहाँ तक इसकी कैपेसिटी है पूरा पूरा एकदम प्रीमियम कर देंगे सब चीज़। ये तो पूरा मैक्स अपग्रेड हो गया, ये भी मैक्स अपग्रेड हो गया, ये भी मैक्स अपग्रेड, ये भी मैक्स अपग्रेड, ये चलो ठीक है हो जाएगा मैक्स। और पैसे खत्म हो गए, यहाँ देखो तुम, यहाँ देखो ढाई लाख रुपए मेरे पास में आ गए शायद से। नहीं, इसके बाद में मेरे को और दो तीन बार अपग्रेड करना पड़ेगा तब जाकर वो होगा। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ऊपर देखना एक मिलियन हो गए बस मेरे वहां से यहाँ पर आने तक। क्या गुंडा बनेगा रे। ये ले अपग्रेड, ये ले मैक्स लेवल का अपग्रेड। अब बताओ और क्या है, ये ले अपग्रेड, कितना अपग्रेड कराना है बता। ये ले पाँच लाख का तू भी अपग्रेड रख ले। सुपर फूड सब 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 सुपर सुपर आ रहा है अपने पास में। और कौन सा क्वेस्ट है अपने पास में? पच्चीस हजार इसके मिल गए अपने को, पाँच लाख और मिल जाएंगे फार्म के। अरे भाई अब अपने को पाँच हजार चिकन की कैपेसिटी करनी है, तब जाकर अपने को बीस मिलियन मिलेंगे। गार्डियन चाहिए अपने को, पांच फॉक्स चाहिए, बट उसके लिए अपने को बार, अरे ये फॉक्स तो हो जाएगा। अब मैं अगर रिबर्थ करूंगा तब जाकर मेरे को सौ कॉइन्स और मिलेंगे, या फिर सौ कॉइन्स के बाद मैं रिबर्थ कर सकता हूँ, बट अभी रिबर्थ करने का कुछ प्लान ऐसा है नहीं। हज़ार ग्यारह सौ चिकन तो मेरे पास में आ गई है। मेरे को ये देखना है मैं फॉक्स को कहाँ से अपग्रेड कर सकता हूँ।
फॉक्स का कुछ बता ही नहीं रहा इधर साइड में। क्या मैं ये फार्म के अंदर जा सकता हूँ? नहीं जा सकता हूँ। क्या गिफ्ट मिल गया भाई? एक पोशन मिल गया मेरे को, दस और गोल्डन एग मिल गए, टोटल तेईस हो गए। मैं फॉक्स को कहाँ से अपग्रेड करूँ? बट शायद से अपग्रेड के अंदर ही फॉक्स भी मिल जाएगा मेरे को, जहाँ पर मैं नहीं यार फॉक्स का तो इधर कुछ सीन नहीं बता रहा। बाकी रुक जाओ, ये मैक्स लेवल का कर देता हूँ मैं अपग्रेड। हो गया? नहीं, अभी भी बचा हुआ, ये लो। ऊपर का पहले पूरा मैक्स लेवल का अपग्रेड कर देते हैं, उसके बाद में देखते हैं नीचे साइड में। बट फॉक्स कहाँ से खरीदूं मैं? ये लो, ये बिग EGGS भी अनलॉक हो गया, पूरा मैक्स हो चुका है ऊपर साइड का। बस ये बचा है प्रीमियम नेस्ट बचा है, और कुछ भी नहीं बचा। ठीक है चलो, अब इतनी सारी कैपेसिटी हो गई है तो चलो मुर्गियाँ आओ बाहर, थोड़ा सा आओ, कैपेसिटी बढ़ाओ थोड़ी सी हमारे घर की, जितनी मुर्गियाँ आ सकती है आ जाओ। पाँच हज़ार मेरे को करना है अभी मुर्गियाँ मेरे पास में, ठीक है। कितनी सारी आ रही है भाई, कितनी सारी। अब देखना कैसे मल्टीप्लाई हो गया। आ जाओ, अब आओ, अब देखना पाँच हजार मुर्गियां तो मैं ऐसे ही पहुंच जाऊंगा एक या दो मिनट के अंदर, दो तीन मिनट के अंदर तो पहुंच जाऊंगा, क्योंकि अब हमारे बांध के अंदर इतनी कैपेसिटी हो चुकी है ना कि मैं पाँच पाँच दस दस हजार मुर्गियां एक टाइम में रख सकता हूँ। ऊपर सिर्फ तुम मेरे पैसे पर नज़र रखो वो किस तरह से मल्टीप्लाई हो रहे हैं भाई। अभी तो 10-10 मिलियन 20-20 मिलियन के वर्कर तो मैंने हायर ही नहीं किया, अभी तो वो हायर करना बाकी है। एक टाइम में ये अंडे देख रहे हो कितना ज़्यादा लेकर जा रहा है। बाकी जो ज़ॉम्बी है वो बहुत कम कम अंडे लेकर जा रहा है। ज़ॉम्बीज को अब हटा कर वहां पर भी वो पीजेंट या क्या नाम है उनका, वो वाले वर्कर लगा देते हैं इधर भी। मेरे पास में यार गोल्डन EGGS है, बट पता नहीं क्यों मैं वो बड़े वाले ले नहीं पा रहा हूँ। मतलब ये जो पच्चीस डॉलर वाला है ना, इसको मैं अनलॉक नहीं कर पा रहा हूँ। या पाँच वाले को अनलॉक करके देखूँ, पाँच वाले को भी नहीं, सिर्फ ये वन वाला ही बता रहा है, पता नहीं ऐसे क्यों हो रहा है शायद। चलो ठीक है, एक और बार ना ओपन करके चेक करते हैं, कुछ अगर अच्छा वाला मिल गया, थोड़ा पावरफुल मिल गया, एपिक वाली चिक मिल गई भाई। चलो ठीक है, ऑटो करूँ क्या है, ऑटो पर देखते हैं, या फिर ट्रिपल खोल सकता हूँ एक साथ में। ट्रिपल भी नहीं खोल सकता, बारी बारी मेरे को अनलॉक करना पड़ेगा। एक एपिक कुछ तो चिकन मिला है मेरे को इसके अंदर। ये टोपी हैट अपने पास में ऑलरेडी है, एक और अनलॉक करके चेक करते हैं, इसके अंदर कुछ मिल जाए भाई तो मस्त काम हो जाएगा। डैपर चिकन रेयर, चलो ठीक है, एक बार चेक करते कौन सा वाला था वो। यार ये 1.2 वाले बता रहा है, बट इसकी पावर ज़्यादा लग रही है मेरे को। मैं एक काम करता हूँ, इसको इक्विप कर लेता हूँ, है ना, या फिर अनइक्विप ऑल करके इक्विप बेस्ट करूँगा तो भी यही ले रहा है। ठीक है, अनइक्विप ये वाली मुर्गियाँ मेरे पास में, ठीक है, जिसका डेढ़ गुना पावर है। अब चेक करते डेढ़ गुना पावर वाली मुर्गी। और अरे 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 भाई साहब, हैं क्या चल रहा है यहाँ पर? मेरे पास थर्टी थ्री मिलियन डॉलर हो गए भाई। <laughs> ये हट जाओ, अब ये हंड्रेड के वाले हटा रहा हूँ मैं। तीस मिलियन वाला ले लूँ क्या? नहीं नहीं नहीं, तीस मिलियन वाला नहीं, ये ज़ॉम्बी को फ़िलहाल में हटा देते हैं, ठीक है। ये चारों वर्कर ये थोड़े से ढंग वाले रखते हैं अपन। सीलो तो और अपग्रेड होगा नहीं, इससे ज़्यादा सीलो की कैपेसिटी, मतलब जितनी कैपेसिटी थी मैक्स थी उसकी अपन ने पूरी मैक्स कर दी है। ओ मैं इधर रीबर्थ करके दोबारा से फार्म, नहीं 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 अभी नहीं, अभी नहीं। तुम लोग मेरे को कमेंट करके बताना कि मैं रीबर्थ करूँ और दोबारा से नया फार्म, वैसे ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा।
न्यू वाले फार्म को वो करने के लिए, बट तुम लोग कमेंट करके बताना, ठीक है। अब यहाँ पर एक काम करते हैं, व्हीकल में ना पंद्रह मिलियन वाला एक व्हीकल ले लेते हैं, ठीक है। दो पंद्रह मिलियन वाले व्हीकल ले लेते हो। ये क्या है, हैवी ट्रक, ये भी पंद्रह मिलियन वाला। दो पंद्रह मिलियन वाले ट्रक आ गए। ऊपर सिर्फ नंबर देखना कैसे गोली की तरह सारी चीजें बढ़ रही है। इसको भी हटा रहा हूँ और इधर भी सीधा, अरे नहीं इधर क्या है, हाँ ये पंद्रह मिलियन वाला। नीचे तो भाई ट्रेन दिख रही है, तीनों पंद्रह पंद्रह मिलियन वाले आ गए। अब जो दस मिलियन मेरे पास में पड़े, ये दस मिलियन के अंदर अपन प्रीमियम नेस्ट और ये मैक्स लेवल का अपग्रेड, ठीक है। नहीं अभी भी बचा एक और लेवल बची हुई है, बाकी नीचे साइड में और कुछ कर सकता हूँ नहीं। कितने सारे अपग्रेड करने हैं अपने को अभी। ये ले, ये वन मिलियन का कर लिया, ये वन मिलियन का कर लिया, और है क्या ये ऊपर के दो बस मैक्स लेवल के हो जाए ना तो मस्त काम हो जाएगा। पैसे रुक गए हैं, पैसे रुक गए, जाओ बे जल्दी जल्दी काम करो, ज़्यादा वक्त नहीं है मेरे पास में। चार लोग होने के बाद में इतना सुस्ती से काम कर रहे हो। मैं एक काम करता हूँ, चलो मुर्गी का प्रोडक्शन और बढ़ा देते हैं अपन, ठीक है। जब तक कि हमारे पास में पैसा जमा होता रहेगा, यहाँ से एपिक वाली मुर्गियाँ आती रहेगी। अब देखना ऊपर आठ मिलियन तो यूं चुटकियों में आ गए अपन।
A few moments later.
भाई देखते ही देखते हमारा अकाउंट का बैलेंस हो चुका है 59 मिलियन, ऑलमोस्ट 60 मिलियन समझ लो। 60 मिलियन डॉलर हमारे अकाउंट में पड़े और हमारी मुर्गियों की जो कैपेसिटी है वो बस ढाई हज़ार मुर्गियों तक पहुंचने वाली है। मतलब हो गई भाई, ढाई हज़ार मुर्गियाँ हमारे पास में हो चुके हैं, ढाई हज़ार से भी ज़्यादा हो चुके हैं और पैसे 72 मिलियन। चलो ठीक है, अब यहाँ पर मुर्गियों को थोड़ा सा स्टॉप लगाते हैं और अपने आप को पूरा मैक्स लेवल का करते जाते हैं। इसकी तो ऐसी की तैसी, कितना करूं मैं अपग्रेड है, कितना करूं? 12 मिलियन होगा। हाँ चलो ये हो गया मैक्स लेवल का, सिर्फ ये एक बचा है, इसके लिए मेरे को 33 मिलियन और जमा करने पड़ेगा, 33 मिलियन डॉलर। कोई बात नहीं, आ जाओ मुर्गियों, फटाफट से आ जाओ। बड़े बड़े बहाने हमारे पास में, बहुत कैपेसिटी है मुर्गियों की। वैसे मेरे को जस्ट अभी एक चीज याद आई, कुछ देर पहले मेरे को पोशन मिले थे एक बार। अरे भाई साहब ये देख रहे हो, थ्री एक्स अर्निंग का पोर्शन है, ये मैं यूज कर लेता हूँ। 20 मिनट तक हमारी थ्री एक्स अर्निंग होगी, ठीक है। कितनी? थ्री एक्स अर्निंग, कुछ ज़्यादा ही है ये। <laughs> अब तुम देखना अभी हमारे पास में थर्टी फोर मिलियन डॉलर है, ठीक है। अब ये जैसे ही जाकर वहाँ पर ट्रे लगा देगा ना, उसके बाद में हमारी कैपेसिटी देखो, वो कैश देखो हमारे पास में सत्तर अस्सी के करीब मिलियन, मतलब भाई सौ मिलियन के करीब करीब अभी जाने वाले हैं हम। टोटल अब मुर्गियों की कैपेसिटी होने वाली है बस कुछ ही देर के अंदर तीन हज़ार, ठीक है। तीन हज़ार मुर्गी हो जाएगी। तीन हज़ार मुर्गियों ने हमें सौ मिलियन के करीब पहुंचा दिया। होप ऐसा असली दुनिया के अंदर होता तो कितनी मज़ा आ जाती, कुछ काम करने की ज़रूरत ही नहीं, दिन भर मुर्गियों को खाना खिलाता, अंडा निकालता मैं तो। चलो ठीक है, हो गया ये डेढ़ सौ मिलियन आ गए अपने पास में। ये लो पचास मिलियन, और अभी भी एक लेवल बची है 75 मिलियन पर अपग्रेड होगा। चलो ठीक है, हो जाएगा, वो सीन नहीं है। ये होगा 75 क्या 85 मिलियन हो गए। अरे 113 मिलियन और लग रहा है क्या अभी भी? बट लेवल वन पर जो हमारी सारी चीज़ें थी ना वो अपनी पूरी की पूरी मैक्स लेवल पर हो जाएगी। फिर मुर्गियाँ आती जाओ, तीन हज़ार से ज़्यादा मुर्गियाँ हमारे पास में हो चुकी है, जितनी मुर्गियाँ आ सकती है आ जाओ। वैसे ये भी एक पोर्शन पड़ा है, पता नहीं है इंटरनल हैचरी ये क्या है, ये भी पोर्शन ले लेता हूँ, उससे होगा क्या मेरे को पता नहीं, बट देखते हैं ये क्या अंदर का अंदर मल्टीप्लाई तो नहीं होगी मुर्गियाँ, हो सकता है, वैसे भी हो सकता है, पॉसिबल है, बट ठीक है चलो इतना सफिशेंट है। दोबारा से सौ मिलियन के करीब आ गए। ये लो भाई ऊपर का मैक्स लेवल का अभी भी नहीं हुआ, 170 मिलियन डॉलर और चाहिए मेरे को। क्या परेशान कर रहा भाई ये, कितना ज़्यादा परेशान कर रहा। नीचे के लेवल कंप्लीट हो गए पूरे, मतलब ये टीयर वन है, टीयर टू कंप्लीट हो गया, टीयर थ्री नहीं हुआ कंप्लीट, टीयर वन में सिर्फ ये एक बचा हुआ है, ये लास्ट 170 मिलियन डॉलर का। ठीक है चलो वो भी टारगेट कंप्लीट कर ही लेते हैं। आ जाओ मुर्गियों फटाफट से बाहर आ जाओ, पाँच हज़ार करनी पड़ेगी मेरे को मुर्गियाँ। वैसे जो अपने को क्वेस्ट मिला था ना वो कंप्लीट नहीं हुआ है। यहाँ पर अगर बताऊँ ना तो देख रहे हो रीबर्थ का एक क्वेस्ट है, वो अभी नहीं कर रहे अपन, तुम लोग कमेंट करके बताना, उसके बाद में अपन रीबर्थ करेंगे। गार्डियन के लिए अपने को पांच फॉक्स चाहिए, ये भी टास्क कंप्लीट नहीं हुआ। बस ये जो पॉपुलेटिंग वाला है ये वाला बचा हुआ है, जिसके बाद में अपने को 20 मिलियन मिलेंगे। ये कुछ ही देर के अंदर हो जाएगा अपने पास में ना, फिर पाँच हज़ार मुर्गियाँ जैसी हो गई तो 20 मिलियन डॉलर सीधा जेब में। ओ मेरे पास में 164 हुआ है यार, मेरे को 170 चाहिए। आ हा हा हा, टीयर वन कंप्लीट। बचे हुए 25 मिलियन के अंदर क्या व्हीकल के अंदर कुछ आएगा? हायर न्यू व्हीकल में अगर देखेंगे तो हैवी ट्रक नहीं, ये सीधा सेमी ट्रक आ रहा है फिर 4.50 बिलियन का, तो वो कुछ ज़्यादा है, तो नॉर्मल वाले ट्रक से रहने देते हैं अभी, ठीक है। इतने ट्रक सफिशेंट है। अब चलो फटाफट से ना पाँच हज़ार मुर्गियों का टारगेट पहले कंप्लीट करते हैं। फॉक्स कहाँ से परचेस करूँ मेरे को बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। एग के अंदर कुछ तो बता रहा है ये, अच्छा ये तो रीबर्थ वाला है ना। धीरे धीरे करके चीज़ें अनलॉक हो रही है इसमें, पहले कुछ भी नहीं थी, पूरी ब्लैंक स्क्रीन थी, और जैसे ही टारगेट हमारा कंप्लीट हो रहा है उसके बाद में धीरे धीरे करके न्यू न्यू चीज़ें आ रही है यार। चलो अब मेरे पास में 78 मिलियन हो गए ना, तो मैं एक अच्छा वाला वर्कर ले लेता हूँ, ठीक है। बट अच्छा वाला वर्कर आ रहा है, ये लंबर जैक आ रहा है तीस मिलियन का, ठीक है। चलो दो दो लंबर जैक कर लेते हैं ना, और अगर तीस मिलियन हो गए तो तीन तीन लंबर जैक कर लेते हैं। बाकी फार्मर जो है ये आएगा नौ बिलियन पर, ये बहुत ज़्यादा है। हाँ घर के अंदर चेक कर लेते हैं और क्या है। अभी तो फोर्टी थ्री थाउजेंड की कैपेसिटी है अपने चारों बान के अंदर, कुछ भी फुल नहीं हुआ अभी, एक ही बान फुल नहीं हुआ, और क्या ही अपग्रेड कर लेंगे। बट स्टिल और चेक करते हैं मिलिट्री बेस। अरे वाह मिलिट्री बेस आ रहा है, इसमें सत्ताईस हज़ार मुर्गियों रखने की कैपेसिटी है। चलो ठीक है, एक बना दिया मैंने मिलिट्री बेस, इसकी ऐसी की तैसी टन टनाटन।
चारों मिलिट्री बेस कर देंगे, बट उतनी मुर्गियाँ नहीं है मेरे पास जितना मैं यहाँ पर अपग्रेड कर ले रहा हूँ भाई। रुक जाओ, और 75 मिलियन हो गए ना। आ, ये पहले वाले बान को मिलिट्री बेस में कर लेते हैं। पाँच मिलियन मेरे को और चाहिए। जाओ फटाफट से बेच के आओ। You have a free reward to claim. एक सेकेंड बस, ये मैं मिलिट्री बेस लगा दूं। यहाँ पर सामने मिलिट्री बेस आ गया। इसकी कैपेसिटी कितनी है? 75 टोटल अपनी कैपेसिटी है। अब अगला तो सीधा पावर प्लांट है भाई। जो लास्ट वाला है वो वर्ल्ड पोर्टल है। इसके अंदर 11 मिलियन चिकन एक साथ में रख सकता हूँ, बट ये है 1.9, 1.90 एसपी। अब ये एसपी क्या है मेरे को नहीं पता। डेढ़ सौ मिलियन डॉलर्स हो चुके हैं। अब इसके अंदर तो कुछ भी नहीं आएगा। सेमी ट्रक 4.50 बिलियन का है। अरे कितना कलेक्ट करने के लिए बोल रहा है मेरे को, मेरे को क्यों दे रहे हो तुम लोग कलेक्ट करने के लिए? हैं, मैं थोड़ी काम करूंगा यहाँ पर, तुम लोग काम करो, तुम लोग को खड़ा किया है मैंने यहाँ पर। वर्कर भी आएगा, वर्कर नहीं, वर्कर सीधा अब 9 बिलियन पे, और दूसरा कुछ भी नहीं आने वाला है अभी। चलो ठीक है, 5000 ऑलमोस्ट हमारी मुर्गियां हम छूने वाले हैं। Let's go, 5000 chicken हमारे पास में हो चुके हैं या बचा हुआ है? नहीं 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 नहीं, शायद से हमारे पास में 5000 चिकन्स हो चुकी है, बट स्टिल एक बार क्वेस्ट के अंदर चेक करते हैं। यहाँ पर तो चार ही हज़ार बता रहा है, तो मेरे को और मुर्गियाँ रखनी पड़ेगी। शायद से इसमें से कुछ मुर्गियाँ मर भी रही हो। ए प्लेजेंट, तू यहाँ क्या कर रहा है? मैंने तो सारे के सारे लंबर जैक ले लिया था। रुक जाओ, मैं, मैं इसको हटा रहा हूँ। ये जो लास्ट वाला है यहाँ पर भी लंबर जैक लगा देते हैं। अब हो गया टेंशन खत्म, पूरे के पूरे लंबर जैक आ चुके हैं अपने पास में। क्वेस्ट ओपन करके चेक करते हैं, 4.30 ना, थोड़ा सा और बचा हुआ है। और जो गिफ्ट है, गिफ्ट के अंदर ये कुछ तो पोशन मिल गया ओपी वाला, 50 अंडे मिल गए इसकी ऐसी की तैसी, पूरे क्लेम कर लिए ना अपन ने। हाँ कुछ भी नहीं बचा है। आ जाओ आ जाओ फटाफट से आ जाओ मुर्गिया। जस्ट इमेजिन अगर सारे बांस की कैपेसिटी बिल्कुल फुल हो गई, ऐसा समझ लो एक सेकंड का 1 बिलियन कमाएंगे फिर हम।
Five minutes later.
तो अभी बस हम 5000 चिकन हिट करने वाले हैं और यस 5000 चिकन आ गए, 20 मिलियन डॉलर सीधा अंदर। You have 50 chickens on the screen at the same time. What is this? ये क्या चीज़ है? 50 चिकन मेरे को एक टाइम में चाहिए है। ये वाला कौन सा अजीबोगरीब टास्क है? ये लो 50 चाहिए था, कर दिया। अरे ये तो हो गया, इजीली था, मतलब ईजा इजी था। और मेरे पास में ओपी का पोर्शन पड़ा हुआ है 30 मिनट के लिए, ये भी एक्टिव कर लेते हैं। 1 बिलियन डॉलर हो गए मेरे पास में। और क्वेस्ट के अंदर अभी सिर्फ ये फॉक्स गार्डियन वाला है, ये मेरे को नहीं पता ये मैं कहाँ से अनलॉक करूँ। अपग्रेड के अंदर एक बार थोड़ा सा अच्छे से चेक करते हैं। ऑटो क्लिकर की तो मैं स्पीड और बढ़ा सकता हूँ, बाकी फ्री फ्यूल सीलो ये सब का तो कुछ भी नहीं कर रहा है। एक काम करते हैं ऑटो क्लिकर की स्पीड बढ़ा लेते हैं, ठीक है। और अब ऐसे समझ लो एक सेकंड के अपने को 2 चिकन मिलेंगे या फिर नहीं, अब ज़्यादा स्पीड से चिकन आ रहे हैं, पहले से तो ज़्यादा स्पीड से आ रहे हैं, बट स्टिल 1 बिलियन डॉलर है भाई। अब ये बचा हुआ पैसा जाएगा सीधा अपने अंदर, मतलब अपने आप को हम अपग्रेड कर लेंगे। ये लो कितना हो सकता है पूरा, एक एक चीज़ मैक्स लेवल की पहले करते हैं। ये पूरी मैक्स लेवल की अपग्रेड, ये भी पूरी मैक्स लेवल की तो नहीं हो सकती है। 1 बिलियन था भाई, खर्च कर दिया मैंने पूरा एक ही के अंदर। ये लो ये जो कम वाला है इसको अपग्रेड कर लेते हैं। बाकी tier one hundred percent complete, tier two hundred percent complete, tier three का सुपर हैचरी जो है ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट। बाकी क्वालिटी गैस बचा हुआ है, मोर पार्किंग बचा हुआ है और चिकन स्टैम्पेड पता नहीं ये क्या है, जो भी है ये बचा हुआ है। एक काम करता हूँ नीचे का अपग्रेड करूँ। हाँ चलो नीचे का अपग्रेड कर लिया। क्वेस्ट और क्या आ गया अपने, ओ बूस्ट का ये क्वेस्ट मिल गया है। क्या क्या चीजें मिल गई मेरे को एक टाइम में यहाँ पर। और यहाँ पर मेरी मुर्गियों की कैपेसिटी ऑटोमेटिक बढ़ रही है, मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ अब, और कुछ नहीं कर रहा हूँ तो इतनी ज्यादा स्पीड से बढ़ रही है भाई। यस, हम सर्वर में थर्ड पोजीशन पर आ गए क्योंकि अपने पास में गोल्डन एग काफी ज्यादा है। अब चलो 300 मिलियन है तो 300 मिलियन में मैं आ, मोर पार्किंग कर देता हूँ, ठीक है। पार्किंग ज़्यादा रहेगी अपने पास में तो अच्छा है ना। बाकी ये लो मुर्गियाँ और बढ़ा दिया। एयर कंडीशनिंग ये क्या है, इंक्रीज एग लेइंग रेट। अच्छा अच्छा, ये सारा मतलब बान के अंदर जो जो चीज़ें लग रही है उससे हमारे अंडे की क्वालिटी बढ़ जाएगी, अंडे खराब नहीं होंगे, नुकसान थोड़ा सा कम होगा, वो सारी चीज़ें हो रही है। बट स्टिल 115 अंडे है, तो 115 अंडे में मैं सीधा एक काम कर रहा हूँ, ऑटो क्लिकर बढ़ा रहा हूँ एक, और जो अपग्रेड कॉस्ट है उसको रिड्यूस कर रहा हूँ, ठीक है। फ्यूल का भी ऐड नहीं कर रहा हूँ कुछ। Accounting magic decrease next egg requirement by five percent, चलो ठीक है ये बढ़ा दिया। Away hatchery increase housing hatchery rate by ten percent, चलो ठीक है ये भी बढ़ा दिया। स्टिल मेरे पास में गोल्डन एग पड़े हुए हैं, तो एक काम करता हूँ क्विक हैचरी एक अनलॉक कर लेता हूँ, बाकी और कुछ भी नहीं होगा। सारे गोल्डन eggs मैंने इसके अंदर इन्वेस्ट कर दिए भाई। हमने सिर्फ पाँच हज़ार चिकन किया था, यहाँ पर दस हज़ार ये ऑटोमेटिक हो गए। कर लूँ क्या रीबर्थ है? रीबर्थ करूंगा तो पूरी चीज़ें चले जाएगी, बट मेरे को न्यू पेट मिलेगा। अच्छा रीबर्थ करूंगा तब जाके मेरे को फॉक्स मिलेगा ना, ये मैं पढ़ना भूल गया था। रीबर्थ करना मतलब काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, बट अगर रीबर्थ करना ही था तो फिर बहुत पहले ही कर सकते थे, अभी तो मिलियन बिलियन में पहुंच गए, बट सीन नहीं है इतना ज़्यादा। तुम लोग ना मेरे को कमेंट करके बताना कि हम रीबर्थ करें या ना करें, या ऐसे ही अपने फार्म को ग्रो करें। बाकी अभी जाते आराम करते और आज के एपिसोड को बस यहीं पर एंड करते हैं। एपिसोड कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। नए आए हो चैनल पे एंजॉय किया तो please make sure to like and subscribe, क्योंकि इस चैनल पर मैं ऐसे ही बड़े बड़े गेम प्लेज लाता रहता हूँ। अभी और भी नए नए गेम प्ले चैनल पर आने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। अपडेट्स के लिए भाई Instagram पर फॉलो कर लो। सारी चीज़ों का लिंक तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार चेक जरूर करना। बाकी मिलता हूँ मैं आप सभी से अगले एपिसोड में, जब तक के लिए take care, bye bye, see you.